Welcome back friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल Hindi gk tricks पर। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अपनी UKSSSC scaler exam यानी फिजिक्स की सीरीज का वीडियो नंबर 16। पहले के 15 वीडियो प्लस केमिस्ट्री का जो कंप्लीट सिलेबस है वो ऑलरेडी हम अपलोड करा चुके हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। प्लेलिस्ट में आपको सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे, तो क्लिक करके देख सकते हैं। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम इलेक्ट्रॉनिक क्षमता और संभावित अंतर, जिसको क्या कहते हैं, विद्युत विभव और विभवांतर के नाम से जाना जाता है। तो सबसे पहले जानेंगे इलेक्ट्रॉनिक क्षमता यानी कि विद्युत विभव क्या होता है। तो किसी इकाई धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य उस बिंदु का वैद्युत विभव कहलाता है। ध्यान रखना, किसी इकाई धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य किया जाता है उसी को क्या कहते हैं, वैद्युत विभव कहते हैं। विद्युत विभव क्या होती है, एक अदिश राशि होती है, ये आपको ध्यान रखना, ये एक अदिश राशि होती है। मोस्ट इंपोर्टेंट, डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि विभव या विभवांतर कैसी राशि होती है, तो एक अदिश राशि होती है। अब यहाँ पर हम मान लेते हैं, माना एक परीक्षण आवेश है क्यू नोट, इसे अनंत से वैद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य किया जाता है वो क्या किया जाता है, डब्ल्यू किया जाता है। तो उस बिंदु पर जो वैद्युत विभव होता है वो क्या होता है, V is equal to W upon Q naught. V is equal to W upon Q naught. यही क्या होता है, क्योंकि एकांक धनावेश को है ना अनंत से वैद्युत क्षेत्र में लाने के लिए जो कार्य किया जाता है उसी को वैद्युत विभव कहते हैं। अच्छा, दूसरी डेफिनेशन इसकी ये हो जाती है, है ना, कि किसी यानी परीक्षण आवेश अनंत से किसी परीक्षण आवेश क्यू नोट को वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु तक लाने के लिए जो कार्य किया जाता है और उस जो विभव होता है, यानी जो वो जो आवेश होता है उसके अनुपात को हम वैद्युत विभव कहते हैं। दूसरी डेफिनेशन आपसे ये बन सकती है, यानी कि कार्य और जो आवेश होता है उसके अनुपात को वैद्युत विभव कहा जाता है। अगर बात करें इसके मात्रक की, देखिए एक तो आपसे पूछा जाएगा सदिश या अदिश, तो एक अदिश राशि आपको ध्यान रखना, मोस्ट इंपोर्टेंट। दूसरा यहाँ से पूछा जाएगा इसका मात्रक तो ये होता है, मात्रक का होता है इसका वोल्ट होता है। और देखिए डब्लू का जो मात्रक होता है वो जूल होता है, है ना, कार्य का, और इसका होता है सी, तो हो जाएगा जूल प्रति कूलाम। ध्यान रखना जूल प्रति कूलाम भी इसका मात्रक हो जाएगा और वोल्ट। दूसरा यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है वो बन सकता है इसकी बीमा। तो बीमा होती है एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस तीन और ए की पावर माइनस वन। ये बीमा भी आपको नोट रखनी है। तो यहाँ से बीमा, इसका मात्रक और ये सदिश या अदिश राशि प्लस यहाँ से फॉर्मूला, इस फॉर्मूले से जो भी क्वेश्चंस बनते हैं वो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको कराने वाले हैं। अब है विद्युत विभवांतर। देखिए विद्युत विभव क्या था, विभव था अनंत से किसी धनावेश को या किसी परीक्षण आवेश को और विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य किया जाता है। इसमें क्या होता है, वहां पर अनंत सतह यहाँ से एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाया जाता है, यानी परिपथ में एक बिंदु से एकांक धनावेश को दूसरे बिंदु तक प्रवाहित करने में व्यय होने वाली ऊर्जा उन दोनों बिंदुओं के बीच विभवांतर कहते हैं। यानी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जो एकांक धनावेश को लाया जाता है तो यहाँ से यहाँ तक लाने में, यानी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक का में विद्युत क्षेत्र में लाने में जो भी ऊर्जा व्यय होती है, जो भी कार्य किया जाता है, उसी को वैद्युत विभांतर कहा जाता है। ध्यान रखना है, यानी कि इनमें जो दोनों में डिफरेंस है कि विभव में अनंत से लाया जाता है, यहाँ पर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक, इसे भी वी से दर्शाते हैं। इसका एसआई मात्रा क्या होता है, वही वोल्ट या जूल प्रति कूलाम होता है, और मात्रा यानी इसका फॉर्मूला भी सेम होता है। क्या होता है, V is equal to W upon Q होता है, V is equal to W upon Q इसका फॉर्मूला होता है। तो फ्रेंड्स जो नेक्स्ट वीडियो आपका आएगा उसमें हम इन दोनों के न्यूमेरिकल्स को लेकर आएंगे, यानी विभव और विभांतर के ऊपर जितने भी न्यूमेरिकल्स या विद्युत धारा का जो हम फॉर्मूला आपको करा चुके हैं, यानी विद्युत धारा हम पढ़ा चुके हैं या परिपथ पढ़ा चुके हैं, परिपथ एक जो स्ट्रक्चर होता है वो हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे। तो विद्युत विभवांतर, विभव और विद्युत धारा के ऊपर जितने भी न्यूमेरिकल्स आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो नेक्स्ट वीडियो में हम लेकर आने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।